बिसमिल्ला रिक्मान रोहीम, असलाम अलेकूम, हम पढ़ रहे हैं लोकोमोशन, लोकोमोशन इन वर्टीब्रेट्स, लास्ली हमने शुरू किया था, वर्टीब्रेट्स थोज आनिमल्स विच है दा वर्टीब्रेल कालम, एस दे सेंट्रल सपोर्ट अव दियर बाडी, हमने ल रिपरदक्शन, सेश्व परदक्शन के दौरान, इन्हें वर्टीब्रेट्स रिक्वायर होता है, क्योंके इन में एक्स्टर्नल फर्टीलाइजेशन होती है, ते गेव आउट था सपॉम और एग्स, सपॉम और एग, फूज विच अधर इन एक्स्टर्नल एन्वारमेंट तो अगर ये लैंड के उपर करेंगे, तो वो सपॉम और एग्स ड्राइग हो जाएंगे, तो ये नीड वाटर फादियर सेक्शल रिपरदक्शन, तो ये गो वाटर दूरिंग सेक्शल रिपरदक्शन, दूरिंग ये ब्रीडिंग सीजन, तो इस आर था एमफिबियन्स, एमफिबियन्स का जब भी तज़क्रा हो तो हमारे जेन में सिर्फ फ्राग्स आते हैं, सिर्फ फ्राग्स एमफिबियन्स नहीं और बहुत सारे अनिमल्स हैं, जैसे फ्राग्स हैं, टोड्स हैं, टोड्स भी फ्राग की तरह होते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट्स हैं, इसके इसे बात Sicilians जो के दिखने में Snake-like या Earth-form-like होते हैं लेकिन उनके टेट्रा-POD हैं चार पाउं हैं जो के बाड़ी से बाहर originate होते हैं तो ये different examples हैं ये cold-blooded animals हैं यह environment के साथ अपना body temperature maintained रखते हैं ये गर्मियों में hibernate कर जाते हैं सरदियों में estivation करते हैं क्योंके ये body temperature को maintained नहीं रख सकते हैं environment से different नहीं रख सकते हैं ये homeo tharms नहीं होते इसके लावा इन में metamorphosis होती है metamorphosis means ये changes में से गुजरते हैं पहले larva होता है then adult बनता है larva और adult morphologically एक दूसरे से मुक्तलिफ होते हैं आफ frog की example ले ले इसका tadpole larva होता है जिसकी long tail होती है लेकिन adult जो हैं ये tail less होते हैं याद रहें कि frog और toads adult tail less होते हैं इसलिए इनके order कनाम है aneura they are aneura means tail less या without tail राइट लार्वा जो होता है वो gills के जरी रेस्पाइरेशन या breathing करता है जबके adult farm lungs के जरी रेस्पाइरेशन करती है ये fishes की एक class lung fishes से evolve होई है यानि ये descendants है lung fishes के fishes में respiration gills के जरी होती है fishes का एक group है lung fishes उनके ये descendants है इसके लावा मैंने ये examples आपको बता दी है सिसिलियन्स हैं सैलमेंडर्स और नूट्स हैं फ्राग्स और टोड्स हैं etc मजीद ये के इन में respiration तीन तरीकों से होती है ये first year में हमने पढ़ा था एक ये कि ये pulmonary respiration यानि lungs के जरीए cutaneous respiration skin के जरीए एक खास दोर पे जब ये hypernate या estivate कर रहे होते हैं उस दोरह इसके लावा ये buccal respiration buccal cavity के जरीए भी करते हैं to live on land successfully there are a lot of adaptations in them like adaptation in vertebral column backbone में adaptations है limbs में adaptations है limb girdles में adaptations है और इसके लावा musculature में भी बहुत सारी adaptations है ये first true tetrapods है ये चुपाए ये पहले जो amphibians हैं जो के जमीन पर रहने के काबल हुए है अब हम देखते हैं locomotion in amphibians first of all इनका body plan इनका body plan fish like ही होता है यानि ये streamlined body रखते हैं ends tapered and central thick ends जो है वो tapered है ends tapered हैं जबके central body जो है that is thick बजीद इनकी body को उपर slimy surface भी होती है slimy, slippery, soft यानि slimy secretions भी होती है means of locomotion in में different हैं कैसे different हैं ये wriggling करते हैं wriggling का मतलब क्या यानि S wriggling इनमें persist करता है ये sicilians खास तर पर जो के snake like दिखते हैं लब बूतरे से होते हैं बाकी जो wriggling जो है वो salamanders और newts में भी होती है wriggling है क्या basically crawling, ring ना इनकी जो limbs हैं चूंकि ये tetrapods हैं वो hardly crowned के साथ touch कर रहे होते हैं बड़ी माश्किल वो जमीन के साथ लाग रहे होते हैं वो body की side से originate होते हैं main belly muscles जो है वो movement में help कर रहे होते हैं ये belly muscles segmentally arranged हैं ये segments के अंदर arranged हैं और ये basically इसको movement firm करते हैं अगर मैं एक और बात बता हूँ आपको हमने पढ़ा था fishes में s wriggle होता है s band moment होती है इनके अंदर भी s wriggle persist कर रहा है आप जरा इस फ्राग को देख लीजिए ये देखे ये एक s s body farm अभी भी present है इसमें देख लें ये s body farm अभी भी present है इसमें देख लें तो ये s body farm present है तो fish की तरह इनका body plan fish से match कर रहे है s wriggling still over there ऐसे लगता है they are swimming on land they swim on land ऐसे लग रहे हैं ये जमीन के उबर ऐसे swim कर रहे हैं और इसके बाद jumping या hopping या leaping ये तीन different words है मैंने एकठे लिख दी हैं frogs, toads इनकी जो hind legs हैं वो long होती हैं और जो four legs हैं वो short होती हैं hind legs long होने की वाज़ से इनको एक upward thrust मिलता है और ये jump कर सकते हैं यानि एक जगह से दूसरी जगह jump करके जाते हैं मुक्तलिफ ये length की jumps होते हैं कभी ये short jumps जैसे toads हमारे घरों में चल रहे होते हैं अलकल के jumps बास वकात frog जब कोई threat हो तो वो बासा jump लगा के दूर जाके गरता है इसी तरीके से frog के size पर भी dependent करता है चोटा frog है तो वो चोटे jumps लेगा बड़ा frog है तो वो बड़े jumps लेगा ये पानी के अंदर jump जाते हैं when they go into water for the sexual reproduction for the breeding season they swim in the water basically इनकी ये digits होती है पाओं की आतों की यानी four or hind legs की उनके अंदर webbing होती है उनके अंदर skin होती है web होती है इसके वीज़े चपू का काम करती है पानी के अंदर swimming भी कर सकते हैं ये walking भी कर सकते हैं जैसे toad या कोई frog है उसके साथ आप छेड़ खानी कर रहे है उसको कोई threat है आप उसे तंग करें तो वो अपनी टांगों के उपर खड़ा हो जाएगा ताके वो बड़ा लगे और आप उसे डर जाएगा और दूसरा वो चलेगा जमीन के उपर वाकिंग करेगा वो दिवार के उपर ऐसे वाक करके चाड़ रहा होगा तो यह मैंने डाग्रमिज मनाई फराग की as form मैंने आपको बता दी यह एक amphibian है यह admire vur多 आअडर निूरा से बिलांग करता है इसी तरीके से tode भी इसी तरीक़े का होते है तोड़ा सा डिफरेंट होता है बस यह कि इन सब की skin surface slimy होती in tode की rough होती खुर्ड हुती है यह जो है salamander, newt भी इसी तरह की होते है they look like lizard but lizard is reptilian and they are amphibian यह sicilian है it look like snakes and the earthworms यह body लेकिन इसके जो है वो tetra pores present है यह थी locomotion in amphibians बहुत simple topic है, कुछ भी मुक्तलिफ नहीं है बस यह कि आप amphibians के बारे में आपको थोड़ी जानकारी होनी चाहिए thank you very much